अगर लंबे पॉडकास्ट अच्छे नहीं लगते ना तो छोटे छोटे क्लिप्स आपके लिए हम लेकर आए हैं। ये है T R S clips Hindi. Subscribe. मैं आपको वो उस एक कहानी के बारे में पूछना चाहूँगा, एक्चुअली डेथ के बारे में पूछना चाहूँगा।
मैंने उस पर एक नैरेटिव सेट किया जो मैंने स्टार्ट किया था, मुझसे पहले लोगों ने स्टार्ट नहीं किया था, कि मैंने उसको बहुत क्लैरिफाई किया, बहुत सिंप्लीफाई किया। जब मैंने रिसर्च की है तो मेरे पास में बहुत सारा मटेरियल इकट्ठा हो चुका था।
सो आई थिंक पहले हमें ये बताना चाहिए कि आज के टेक्स्ट बुक्स में क्या लिखा जाता है उनके बारे में।
देखिए, आजकल के टेक्स्ट बुक में कुछ खास लिखा जाता नहीं है, उसमें सिर्फ ये लिखा जाता है कि सरकारी तौर पे सुभाष बोस की डेथ एक प्लेन क्रैश में हो गई थी। ये बात सरकारी ऑफिशियल वर्जन बोला जाता है।
ओके, ओके,
Plane crash second world war के एकदम होने के, खत्म होने के साथ में हो जाता है।
और एक लाइन में लिखा जाता है।
वो डिटेल में नहीं जाते हैं, कभी वो ये मेंशन कर देते हैं कि साहब उनकी डेथ कंट्रोवर्शियल है। जैसे अमर चित्र कथा हमारे ज़माने में बोला करती थी कि नेताजी की डेथ प्लेन क्रैश में हो गई, लेकिन आजकल हमारी वजह से अमर चित्र कथा मेंशन हो गया कि डेथ में लोग नहीं मानते, तो कुछ डाउट लोगों को है। तो ये इतना चेंज तो अमर चित्र कथा के अंदर भी आ गया। हमने जो चेंज जो मैं लेकर आया कि जब मैं एक्टिव हुआ हूँ तो मैंने बहुत सारा डाटा अवेलेबल हो गया, सीक्रेट अदरवाइज लोगों के मेमोर्स एंड ऑल दैट, तो मुझे काफ़ी अच्छा दिखाई देना शुरू हो गया जो मुझसे पहले लोगों को नहीं दिखाई दे रहा था। तो मैंने ये क्लैरिफाई पॉइंट किया कि पहले कि सुभाष बोस की जब भी आप मरने की बात करेंगे तो बेसिकली अगर सवाल ये है कि नेताजी की मौत कब कैसे हुई थी, तो आपके पास में तीन ऑप्शन है, आप में से तीन में से को क्लिक करना है आपको। तो ये बड़ा सिंपल कहानी है उस सेंस में कि आप या तो प्लेन क्रैश में मर गए, या फिर वो भारत की सबसे जो नटोरियस कंस्पिरेसी थ्योरी जिसको सुब्रमण्यम स्वामी जी आजकल और अपने जनरल जी डी बख्शी बहुत प्रमोट करते हैं कि नहीं नेताजी की कोई डेथ प्लेन क्रैश में नहीं हुई, वो तो रूस में थे मरने के बाद, और उनको वहाँ पे पंडित नेहरू के कहने पे स्टालिन ने मरवा दिया। और ये भारत की सबसे गंदी कंस्पिरेसी थ्योरी। और मैं दिल्ली में रहता हूँ और मैं जब ये इन्वेस्टिगेशन कर रहा था, बहुत से लोग इंक्लूडिंग जो लोग इंटेलिजेंस ब्यूरो में और रॉ में नौकरी कर चुके हैं बड़े लेवल पे, उन्होंने प्राइवेटली बातों को बोला कि लोग मानते हैं प्राइवेट लेवल पे। तो ये बहुत बहुत ज़्यादा भयंकर स्टोरी है जो भगवान करे सच ना हो, लेकिन ये स्टोरी ये बहुत बोली जाती है। तीसरी थ्योरी जो मैंने फॉर्मुलेट नहीं की थी, वो पहले हो चुकी, लेकिन मैं ही उसको एक मैं मेन स्ट्रीम उसका मैंने मैंने कर दिया, वो थी कि गुमनामी बाबा नाम का कोई व्यक्ति कहा जाता है जो अयोध्या में जिनकी डेथ हुई एटी फाइव में, वो सुभाष बोस थे। तो इन तीनों को चीज़ों को जो मैं आपके सामने मैं बोल रहा हूँ या जो मेरे प्रेजेंटेशन प्रेजेंटेशन होती हैं बताता हूँ करके, मैं evidence लोगों को दिखाता हूँ कि मेरी अप्रोच ये नहीं कि मेरा बिलीफ क्या है। ज़्यादातर लोग इस देश में बिलीफ पे चलते हैं कि मेरा ये मानना है, मैं मानने की बात नहीं कर रहा, मैं आपको सामने evidence दे रहा हूँ।
ओके।
तो जहाँ evidence मेरे को लेके जाएगा मैं वहाँ जाऊँगा। तो आपको एक मोटा मोटा कारण अगर आप मुझसे पूछे कि अनुज आप क्यों नहीं विश्वास करते प्लेन क्रैश की स्टोरी को, उसमें तो इतिहासकार बोलते हैं वो ठीक है, नेताजी के परिवार के लोग बोलते हैं वो ठीक है, सरकार बोलती है, तो मैं आपकी बात क्यों मानूँ? उसका जवाब मैं आपको दूंगा कि आज जब मेरी आपकी बातचीत हो रही है, मतलब छोटा जवाब दे रहा हूँ, जवाब तो बहुत लंबा चौड़ा है। आज नेताजी का 125 साल हम मना रहे हैं, और यही साल जो है 2022 जो है वो देश की आज़ादी का पचहत्तरवां साल है। इसीलिए ये साल कुछ डिस्कशन सुभाष बोस नेताजी पे हो रही है। दिल्ली में नेताजी की मूर्ति लग रही है भारत के सबसे इंपॉर्टेंट जगह पे। इसी तरीके से आज से 20 साल पहले 25 साल पहले नेताजी के 100 साल हुए थे, जन्म शती उनकी हुई थी और देश के 50 साल होने वाले थे। तो उस टाइम भी ऐसे, उस टाइम तो ये सब सोशल मीडिया और आप रणवीर शोर वगैरह कुछ था नहीं, अगर होता तो ये पूरा केस उसी हम निपटा देते उस टाइम पे, लेकिन उस टाइम पे कुछ नहीं था। आपको यकीन नहीं कर सकते कि उस टाइम पे हालत क्या थी मीडिया की। तो ये कुछ था नहीं वहाँ पे। तो लोगों ने ये जो सरकारी थ्योरी है वो ये कहती है कि नेताजी की डेथ एक प्लेन क्रैश में हुई थी, फिर ताइवान में, ताइपई शहर में, और उनको वहीं पे उनको क्रिमेशन हो गया उनके मरने के बाद में, और उनकी हड्डियों को ले जा करके अस्थियों को एक जापान में रनकोजी टेंपल में डाल दिया गया, वहाँ पड़ी हुई हैं। तो उन्नीस सौ सतानवे में जब ये और ये उसके आसपास के टाइम पे जब नेताजी का सौ साल और पचास की बातें देश की आज़ाद बात होनी शुरू हो गई, तो कुछ लोगों ने जो ये विश्वास करते थे कि सुभाष बोस की डेथ हो गई है, उन्होंने ये डिमांड करनी शुरू कर दी कि नेताजी की अस्थि अब लेकर आ जाओ, सौ साल हो गए, जो कंट्रोवर्सी थी होगी, अब कुछ निकला नहीं है, अब इसकी चैप्टर क्लोज करने का टाइम आ गया, तो उनकी अस्थियों को भारत में ला करके गंगा जी में डालना है, जो करना है कर दीजिए। तो जब ये बात हुई तो उस जमाने के रक्षा मंत्री जी थे हमारे मुलायम सिंह यादव जी, तो मुलायम सिंह जी ने अनविटिंगली शायद स्टेटमेंट कह दिया था कि मैं लेकर आऊँगा। तो लोगों ने कैलकाटा हाई कोर्ट में केस कर दिया कि बिना ये कंफर्म किए कि अस्थियाँ सुभाष बोस की है, सरकार उनको लेके नहीं आएगी। तो उस ज़माने में chief justice Calcutta high court के थे प्रभाशंकर मिश्रा, अभी वो नहीं है भारत में, जीवित नहीं है, मैं उनसे मिला था। प्रभाशंकर मिश्रा जी से मैंने बातचीत करी तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने सरकार के वकील से पूछा कि तुम्हारा स्टैंड क्या है। देखिए होता क्या है कि आप टीवी में सरकारी प्रवक्ता जो आते हैं, पार्टी के प्रवक्ता आते हैं, वो स्पिन डॉक्टर्स जिनको हम कहते हैं, वो चीज़ों को घुमाने के माहिर होते हैं। आप उनसे कोई सवाल पूछेंगे तो बात को घुमा देंगे। तो टीवी के एंकर के सामने और तीन चार पार्टी के प्रवक्ता के बीच में बैठ के चीज़ों को घुमाना आसान है, लेकिन कोर्ट के अंदर एक जज जो किसी तथ्य को जानने का इच्छुक है, वहाँ पे स्पिन डॉक्टरिंग नहीं चलती है।
जी।
तो उन्होंने सीधा सपाट गवर्नमेंट से पूछा कि तुम्हारा स्टैंड क्या, तुम ये बताओ। 2005 के फरवरी या मार्च मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन उस टाइम पर मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री देश के थे बहुत टाइम से, पाँच छः महीने से। उसने खुल्लम खुल्ला बोला कि प्लेन क्रैश नहीं हुआ है, ये सरकार का व्यू है। बाद में ये लोग पलट गए। तो कोर्ट के अंदर जज के सामने जहां पॉलिटिक्स नहीं चलेगी, जहां स्पिन डॉक्टरिंग नहीं चलेगी, सरकार को यह मानना पड़ा कि प्लेन क्रैश की कहानी ठीक नहीं है। लेकिन बाहर निकल करके दूसरी जगह पे पॉलिटिकल फॉर्मेट में ये पब्लिक को कंफ्यूज करने के लिए बोल रहे हैं कि प्लेन क्रैश में मर गए। अब कहानी ये आती है कि जो रशिया में तो फिर वो इसका मतलब अगर प्लेन क्रैश नहीं हुआ तो फिर तो रशिया वाली कहानी, क्योंकि मैं मुझे भी गुमनामी बाबा के बारे में मुझे नहीं मालूम था, और जो इन्फॉर्मेशन इंटेलिजेंस के रिकॉर्ड हमारे हाथ में आए हैं, चाहे आईबी के हों इंडिपेंडेंस से पहले के, या सीआईए का रिकॉर्ड निकला हो इंडिपेंडेंस के बाद का, या और भी जो इनपुट्स आ रहे हैं, कुछ लोगों की टेस्टमनीज आ रही हैं जो आप इग्नोर नहीं कर सकते, वो सारे यही दर्शा रहे हैं कि सुभाष बोस ने रशिया में अजाइलम मांगा था। उनको ये बेसिक फंडामेंटल नहीं समझ लोगों को आ रहा कि जोसेफ स्टालिन जो रूस का जो डिक्टेटर था, जो भी वहाँ का मेन आदमी था उस ज़माने में, जब तक स्टालिन रशिया का इंचार्ज रहा है, उसके भारत के साथ में रिश्ते हमारे अच्छे नहीं थे। वो गांधी जी को पसंद नहीं करते थे रशियन, सोवियत रशियंस। गांधी जी को रिएक्शनरी बोलते थे। जब गांधी जी की हत्या हुई है तो दो दिन तक तो उन्होंने फूल तक नहीं भेजे उन्होंने यहाँ। पंडित जी के बारे में गाली गलौच हुआ है। कोई रिसर्चर्स गए थे वहाँ पर रशिया में, तो उन्होंने बोला कि स्टालिन ने किसी फ़ाइल की नोटिंग में पंडित जी को पॉलिटिकल प्रोस्टिट्यूट उनके बारे में लिखा, राजनीतिक वैश्या। तो जो आदमी पंडित जी को गालियाँ दे रहा है बैठ करके, वहाँ बैठ कर, क्या वो उस पंडित जी के कहने पे उस आदमी को मारेगा जो बहुत लंबे टाइम से उनका सपोर्टर था इनडायरेक्टली? आप अगर मेरे मित्र हैं तो मैं क्यों, या मेरे सपोर्ट में हैं तो मुझे आपको मारने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको इस्तेमाल करूँगा, पॉलिटिक्स में इस्तेमाल करेंगे।
हम्म।
तो सुभाष बोस रूसियों के लिए एक सोने का अंडा देने वाली मुर्गी हो सकती है, अगर आप उसको अगर नेगेटिव सेंस में लें तो। तो कोई भी आदमी सोने का अंडा अंडा देने वाली मुर्गी को मारता नहीं है।
हम्म।
उनके लिए सुभाष बोस को ज़िंदा रखना इंपॉर्टेंट था, उनका फ़ायदा था उनके लिए कि इतना बड़ा लीडर भारत का हमारे कब्जे में या हमारे संरक्षण में, इसको हम रखते हैं, कल को इसको हम प्रधानमंत्री बनाएँगे। तो ये बचकानी बात है कि मार दिया, ऐसे थोड़ा मारे, क्योंकि मारने का कारण there is a method in madness.
हम्म।
तो वो है कि अब जब रूस में नहीं मरे वो तो क्या हुआ? अगर रूस में मरने की बात नहीं आ रही है, जब ये सिंक इन होना शुरू हो गया कि नेताजी की डेथ नहीं हुई प्लेन क्रैश में, और सारे के सारे वो जो कंट्रोवर्शियल चीज़ें निकलनी शुरू, मतलब जो हमारे दिमाग में थी कि रूस में मार दिया वो ये करके, मुझे बहुत बुरा लगा। मैंने कहा देखो इतना बड़ा हमारा देश का फ्रीडम फाइटर, उसकी इतनी गंदी मौत हो रूस में जा करके, तो इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या है? वो जाके रूस में किसी साइबेरिया में किसी कैंप में जाके मरा हो। तो मैं फिर डेस्परेशन में और उसमें ना मैं क्या करूँ, अब मैं कोई रिपोर्टर तो था नहीं, मैं तो डेस्क जर्नलिस्ट था, तो किससे पूछूँ? तो हम लेकिन कि मैं दिल्ली में बैठा हूँ, तो मैंने फिर ये काम किया कि जब भी मुझे कोई ऐसा व्यक्ति मिलता था, पत्रकारिता में मिल गया, तो मैं उनसे पूछता था कि यार तुम्हारा कोई जानने वाला है आईबी में? क्योंकि इतना तो मुझे मालूम था कि अगर आपको सीक्रेट इन्फॉर्मेशन निकालनी है तो आपको गवर्नमेंट में तीन चार डिपार्टमेंट या मिनिस्ट्रीज है, prime minister's office, home ministry, IB, raw. तो मैं ये स्पेसिफिक लोगों से पूछता था कि तुम्हारा कोई जानने वाला, मुझे ये ये लगा, मेरा आइडिया अभी भी ठीक वो था कि आप किसी फॉर एग्जांपल किसी फॉर्मर रॉ चीफ से या आईबी डायरेक्टर से कुछ नहीं निकाल सकते उसके मुँह से। डायरेक्टर तो बहुत दूर की बात है, आईबी के आईबी कोई भी आदमी आपको कुछ नहीं बताएगा। लेकिन वही व्यक्ति अपने घर के अंदर अपने दोस्तों के साथ में या अपने रिश्तेदारों के साथ में शायद झूठ नहीं बोल पाएँगे, और अगर झूठ बोलेंगे तो उनका रिश्तेदार समझ जाएगा। तो इस तरीके से मैंने ऐसे ऐसे मुझे टिडबिट्स मिलने शुरू हो गए मुझे कि there is something in this case, कुछ है इस केस में प्रॉब्लमेटिक है। और मैं आपको रिपीट कर रहा हूँ कि मैं सिर्फ अंधेरे में तीर चला रहा था, ये कोई मेरे, मैंने कोई तगड़ा, मैं कोई तीस मार का जर्नलिस्ट वर्नलिस्ट कुछ नहीं था।
और सिर्फ इट्स अ पॉट लक, मैंने अंधेरे में गोलियां मारी हैं और किस्मत से वो गोली निशाने पे लग गई। मैं उसकी कोई बड़क नहीं मानना चाहता कि मैंने कोई बहुत बड़ी डिस्कवरी करी है। सिर्फ किस्मत की थी कि मेरा एक ऐसे आदमी से कांटेक्ट हो गया जिसका कांटेक्ट गवर्नमेंट में हाईएस्ट लेवल पे था, जिन्होंने फाइलें देखी हैं।
हम्म।
तो वहाँ से मुझे बताया गया कि ये india का बेस्ट केप्ट सीक्रेट है और इसमें प्रॉब्लम्स हैं और नहीं मरे थे, रूस में थे। अब यहाँ तक जो बातें बोली हैं वो तो बिल्कुल समझ में आती हैं बिकॉज दे आर वो एक पैटर्न जो ऑलरेडी था उसमें फिट कर रही थी। और सडनली उन्होंने जो ड्रॉप एक और डायमेंशन ऐड कर दिया, उसमें पांच छः बातें बोली, कुछ बातें बहुत कंट्रोवर्शियल जो मैं नहीं बोल सकता, लेकिन जो बातें बोली हैं, हम सुभाष बोस से 85 तक उनके कनेक्शन में थे, सरकार मतलब। अब तो ये बात और, और भी बातें हैं जो मैं अभी नहीं बोल सकता। वो बोलने के बाद मेरे को, मेरे को झटका लगा। मैंने कहा ये क्या बोल रहा है, Subhas Chandra Bose 85 गवर्नमेंट कॉन्टैक्ट में है, हमारे पास में रिकॉर्ड्स हैं। अब लेकिन वो सोर्स रिलायबल था तो मैं वो डिस्प्यूट नहीं, बिल्कुल मैं, मेरी, मेरी तीन दिन तक मेरी नींद उड़ गई। मैंने कहा क्या बोले जा रहा है करके, ये Subhas Chandra Bose कहाँ से जीवित है? 85 में तो राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे, नेताजी कहाँ, वो गांधी जी के टाइम की, वो कहाँ 85 में आ जाएंगे। तब तक मेरे को रियलाइज नहीं था कि नेताजी की उम्र कितनी थी, मैंने कभी ढंग से गौर नहीं किया। तब मैंने नेताजी की उम्र कितनी थी 85 में, तो नेताजी अगर जीवित होंगे 85 में तो ही वुड हैव बीन 88। सरदार पटेल Subhas Chandra Bose से 22 साल बड़े थे, गांधी जी सुभाष बोस के पिताजी की उम्र के थे, तो सुभाष बोस उनसे बहुत यंग थे। तो biologically it was very much possible for him to be alive in 85। लेकिन उन्होंने नाम नहीं लिया किसी का, तो मुझे नहीं मालूम था कि गुमनामी बाबा की बात है। लेकिन तब मुझे याद आया कि हम लोगों ने जब हम इन्वेस्टिगेशन हम कर रहे थे हिंदुस्तान टाइम्स के बिहाफ पे, तो हम लोगों ने एक, अ, सवाल पूछा था कि क्या आप मानते हैं कि नेताजी की डेथ सन 45 में हो गई? तो मुझे याद है किसी ने मुझे आंसर दिया था, उसमें मैं गया, वो चेक किया, मेल आया था, वो किसी ने आंसर दिया, कोई इंद्रनील बनर्जी नाम लिखा हुआ है कि I know Netaji did not die in, in 45 because he was with us until 85। तो उसकी हम, मुझे मालूम है कि वो 45 में नहीं मरे क्योंकि 85 तक वो हमारे साथ में थे। तो 85 वर्ड लिखा था वहाँ पे करके, तो मैंने वो फ़ोन किया, तो वो निकले हमारे डॉक्टर, अभी तो मेरे दोस्त हैं डॉक्टर इंद्रनील बनर्जी अयोध्या में। तो बोला कि मेरे पिताजी ने मुझे, उनके पिताजी अब नहीं थे, उनके नाम प्रियव्रत बनर्जी, वो डॉक्टर साहब थे, वो तीन जनरेशन के पिताजी, बाप, बेटा, तीन दादा डॉक्टर थे वो करके। एक सोफिस्टिकेटेड आदमी, डॉक्टर जैसे होते हैं, पॉलिश्ड इंग्लिश में बात करने वाले, और बड़ी अक्लमंदी की बात कर रहे थे तरीके से। तो मुझे लगा, तब मुझे मालूम चला कि ये सुभाष, ये गुमनामी बाबा वाली कहानी है।
टीआरएस क्लिप्स हिंदी के इस क्लिप देखने के लिए थैंक यू दोस्तों, लव टू यू ऑल। नीचे हमने लिंक किया है इस पूरे के पूरे पॉडकास्ट को, यानी पूरे एपिसोड को, उसके नीचे हमने लिंक किया है एक ऐसी प्लेलिस्ट को जिसे देखकर आपको बहुत मजा आएगा।